हेलो जी व्हाट्स अप गाइस, मेरा नाम है ज़ैन। कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर आपने भी facebook के ऊपर पेज बनाया हुआ है, आप उसके ऊपर कंटेंट अपलोड करते हैं, वीडियोस अपलोड करते हैं, आप उन वीडियोस के ऊपर थंबनेल लगाना चाहते हैं जिसे कवर फ़ोटो भी कहा जाता है, फर्स्ट इंप्रेशन पिक्चर भी कहा जाता है, जो वीडियो प्ले करने से पहले आ, जो है ना पिक्चर शो होती है वीडियो की, तो उसको देखकर लोग जो है ना वीडियो को ज़्यादातर देखते हैं। थंबनेल बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है वीडियो के लिए। अगर आप भी facebook के ऊपर वीडियोस अपलोड करते हैं और आप पिक्चर लगाना चाहते हैं, थंबनेल लगाना चाहते हैं वीडियो के ऊपर, तो ये वीडियो आपके लिए है। मेरा नाम है ज़ैन, चैनल को सब्सक्राइब लाइक कर दो। ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं इसी चैनल पर पोस्ट करता रहता हूँ। करना आपने ये है कि आपने प्ले स्टोर पर जाना है और एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है क्रिएटर स्टूडियो के नाम से। ये क्रिएटर स्टूडियो ऐप को यूज़ करके आप अपने facebook पेज को कम्प्लीटली मैनेज कर सकते हो, कंटेंट अपलोड कर सकते हो, एनालिटिक अपना कम्प्लीटली चेक कर सकते हो। जैसा कि यूट्यूबर्स के लिए वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन है, वो इस वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन के ज़रिए कम्प्लीटली अपने चैनल का एनालिटिक देख सकते हैं, व्यूज़ वगैरह देख सकते हैं। तो इस ऐप को आपने प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेना है और अपने facebook अकाउंट के लॉगिन के ज़रिए आपने इस ऐप में लॉगिन हो जाना है। जैसे ही आप लॉगिन होंगे, आपके facebook के टोटल जितने पेजेस बने होंगे आपको कुछ इस तरह से शो हो जाएंगे। आपने वो वाला पेज सेलेक्ट कर लेना है जिस पेज की वीडियो के ऊपर आप थंबनेल लगाना चाहते हैं। जैसा कि अभी मैंने पेज सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद आपने सेकंड नंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। टोटल पोस्ट्स यहाँ पर आपको शो हो जाएंगे, जितना कंटेंट आपने अपलोड किया होगा, ठीक है। उसके बाद जिस वीडियो के ऊपर आप थंबनेल लगाना चाहते हैं उस वीडियो को आपने सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर सेकंड नंबर पे पेंसिल वाला आइकन होगा, इसके ऊपर आपने क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद भाई साहब यहाँ पर थंबनेल का ऑप्शन मिलेगा, ऐड के ऊपर आपने क्लिक करना है और आपने वो वाला थंबनेल सेलेक्ट कर लेना है जो आप अपनी वीडियो के ऊपर लगाना चाहते हैं। चलें यहाँ पर मैं ये वाला थंबनेल सेलेक्ट कर लेता हूँ। Then आपने नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे आपका थंबनेल सेट हो जाएगा। Then आपने सेव के ऊपर क्लिक करना है, आपकी वीडियो के ऊपर थंबनेल सेट हो जाएगा और जो भी वीडियो को देखने लगेगा पहले उसको आपका थंबनेल शो होगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो पे लाजमी से लगाना चाहिए, चाहे आपका पेज जो है ना वो ग्रो होगा इससे। मेरा नाम है ज़ैन, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट फॉर्मेटिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।